अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं आप सबको यूट्यूब चैनल English Literature पे वेलकम कहती हूँ। आज जो नोवेल हम पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है Lord of the Flies, जिसको William Golding ने लिखा है। William Golding जो है ये एक ब्रिटिश नॉवलिस्ट है जो 19 सितंबर 1911 को पैदा हुए और इनके डेथ 19 जून 1993 में हो चुकी थी। ये जो राइटर है William Golding, इनकी राइटिंग स्टाइल दूसरे ऑथर से थोड़ी डिफरेंट है क्योंकि ये कॉम्प्लेक्स और पोइटिक डिस्क्रिप्शन जो है उनको अवॉइड करते थे और अपने स्टाइल के अंदर सिंपल स्टाइल यूज़ करते थे। हाँ, सिंपल स्टाइल के साथ साथ ये अपने नॉवेल्स के अंदर एलेगोरिकल रेफरेंसेस भी बहुत ज़्यादा यूज़ किया करते थे। एलेगोरी क्या होता है? एक ऐसी स्टोरी, एक पोएम या picture that can be interpreted to reveal a hidden meaning, जो हिडन मीनिंग को रिवील करने के लिए ऐड करे राइटर स्टोरी के अंदर, अपने वर्क के अंदर। और एलेगरी जो है ना ये एक सिंबल का काम देती है एक फिक्शन के अंदर, एक वर्क के अंदर। जो मेजर थीम है गोल्डिंग की राइटिंग के वो सिविलाइजेशन वर्सेस सिवेजरी है, लॉस ऑफ इनोसेंस है, स्ट्रगल टू बिल्ड सिविलाइजेशन है, मेंस इनहेरिट इविल है। इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट थीम है इनकी राइटिंग में नज़र आता है वो है करप्शन। राइटर के दो वर्क्स बहुत इंपॉर्टेंट है, एक है to the ends of the earth और दूसरा है Lord of the Flies. Lord of the Flies जो है इनका मोस्ट इंपॉर्टेंट और मोस्ट नोटेबल वर्क कंसिडर किया जाता है। इस नॉवल के Key Facts ये हैं कि ये जो यानरा है इसमें एलेगरी और डिस्टोपियन फिक्शन यूज़ किया गया है। ये इंग्लिश लैंग्वेज में लिखा गया है। जिस टाइम और प्लेस में लिखा गया था वो अर्ली नाइनटीन फिफ्टीज़ का टाइम था और सलिसबरी इंग्लैंड में लिखा गया। पब्लिकेशन डेट इसकी 1954 थी। जिस पब्लिशर के थ्रू ये पब्लिश करवाया गया वो फैबर एंड फैबर है। नोवेल की जो टोन है वो डार्क दिखाई गई है, वायलेंट है, पैसिमिस्टिक, ट्रेजिक और अनस्पेयरिंग टोन दिखाई गई है। जो टेंस यूज़ हुआ है इसके अंदर वो इमीडिएट पास्ट टेंस यूज़ किया गया है। सेटिंग टाइम के लिहाज से नियर फ्यूचर दिखाया गया है। प्लेस के लिहाज से एक डिजर्टेड ट्रॉपिकल आइलैंड दिखाया गया है। प्रोटैगोनिस्ट इसके अंदर Ralph है। इंपॉर्टेंट सिंबल्स जो इसके अंदर आएंगे हमारे पास the conch shell है, Piggy's ग्लासेस है, सिग्नल Fire है, Beast है, Lord of the Flies है, Ralph, Piggy, Jack, Simon और Roger, ये इंपॉर्टेंट सिंबल्स होंगे इसके अंदर। तो दोस्तों ये तो हो गए कुछ Key Facts और बेसिक इंट्रोडक्शन। अब बात करते हैं अपने नॉवल के कैरेक्टर्स की। जो पहला कैरेक्टर हमारे पास आता है वो इस नॉवल का इंपॉर्टेंट कैरेक्टर Ralph है। Ralph जो है ये नॉवल का प्रोटैगोनिस्ट भी है और ये एक बारह साल का बच्चा है जो कि वाइट बॉय है।
आयरलैंड पे जब भी आया तो आयरलैंड पे आने के बाद इसके जितने बाकी फॉलोअर्स थे उन्होंने इसको अपना लीडर बना लिया। ये बहुत ही का, काम और रैशनल दिखाई गया है। काम और रैशनल होने के साथ साथ इसके पास स्ट्रॉन्ग मॉरल सेंसिबिलिटी भी दिखाई गई है। आयरलैंड के ऊपर सबसे ज़्यादा सिविलाइज करेक्टर Ralph ही दिखाई दिया गया है। सिविलाइज्ड होने की बेस पे खुद चाहता है कि जितने भी आयरलैंड पे बाकी के स्टूडेंट्स हैं, बाकी के जो स्कूल बॉय हैं, जो इसके फेलोज़ हैं, वो भी सिविलाइज्ड ही रहें। इसके अलावा नॉवल के अंदर जो Ralph का करेक्टर है रिप्रेजेंट कर रहा है the political tradition of liberal democracy. Next है Jack का करेक्टर। Jack जो है इस नॉवल के अंदर एंटागोनिस्ट है, बिल्कुल ऑपोजिट है Ralph से। इसका करेक्टर बहुत ज़्यादा क्रूअल दिखाया गया है, सडिस्टिक दिखाया गया है और ये जो है बहुत ज़्यादा प्री प्री ऑक्यूपाइड है with hunting and killing pigs. इस करेक्टर की जो सैडिज्म है इंटेंसिफाइज करती है थ्रू आउट द नॉवल और इसी बेस पे ये नॉवल के अंदर बाकी जितने बॉयज़ हैं उनके साथ बहुत ज़्यादा क्रूअल ट्रीटमेंट करना शुरू कर देता है। जितने भी हंटर्स होते हैं ये उनका लीडर बन जाता है। इसका करेक्टर जो है अनार्की को रिप्रेजेंट कर रहा है और ये Ralph के जितने भी इम्पोज्ड ऑर्डर होता है उनको रिजेक्ट कर देता है और वो जो रिजेक्शन है वो क्या सिंबलाइज कर रही है, वो इंडिकेट कर रही है कि the danger inherent in an anarchic system based only on self interest. Next हमारे पास है Simon का करेक्टर। Simon जो है ये इंट्रोस्पेक्टिव करेक्टर है, मींस अपने अंदर झांकना, सेल्फ एग्जामिन करने वाला। Simon जो है इस पूरे नॉवल के अंदर एक अच्छा करेक्टर दिखाया गया है। इसकी नेचर के साथ डीप एफिनिटी है और ये अकेला ही जंगल में वॉक करता रहता है। Simon जो है ये spiritual side of human nature को रिप्रेजेंट करता है। Simon जो है ये नॉवल के अंदर Beast को ढूंढता है और जब ये जाता है Beast को देखने के लिए तो पता लगता है वो Beast नहीं, एक्चुअली में डेड पायलट था। और ये बात ये बॉयज़ को बताने के लिए आता है और बॉयज़ जो है कंसिडर करते हैं कि Simon ही Beast है और इसको वो मार देते हैं पैनिक में आकर। Simon का मतलब होता है he whom God has heard. तो राइटर ने यहाँ पर इसको स्पिरिचुअलिटी के तौर पे दिखाया है, इसको क्राइस्ट लाइक फिगर के तौर पे दिखाया है और इसके करेक्टर के through Judeo Christian allegory represent की है। नेक्स्ट है Piggy का करेक्टर। Piggy जो है ये बहुत ही लॉयल करेक्टर दिखाया गया है जो कि Ralph के साथ बहुत ज़्यादा लॉयल है और इसकी और Ralph की बड़ी स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग हो जाती है नॉवल के अंदर। Piggy अस्थमा नाम की बीमारी से गुजर रहा होता है और इसको अपना नेम नहीं पसंद, लाइक Piggy इसको ये नेम नहीं पसंद। ये एक, एक इंटेलेक्चुअल दिखाया गया आयरलैंड के ऊपर। और अगर हम इसके नेम की Significance से बात करें, Significance की बात करें तो सिम्बॉलिकली जो है ना, जो आयरलैंड पे पिग्स थे ये Piggy उसको कनेक्ट कर रहा है उन पिग्स के साथ, क्योंकि पिग्स जो थे ना उसको Jack ने ब्रूटलिटी मारा था। Jack ने जब ब्रूटली पिग्स को मर्डर किया था, उनकी हंटिंग स्टार्ट कर दी थी और बिल्कुल इस तरह इसने Piggy को भी नॉवल के अंदर मार दिया था। इसके अलावा Piggy जो है ये रिप्रेजेंट कर रहा है culture within the democratic system और थ्रू आउट द नॉवल ये बहुत ज़्यादा सिविलाइज दिखाया गया है। इसके बाद हमारे पास करेक्टर है Roger का।
रोजर जो है वो जैक का फॉलोअर है, उसका फ्रेंड है, बहुत क्रूअल दिखाया गया है और ये दूसरों को बहुत ज़्यादा टॉर्चर करता है और टॉर्चर करके उनको बहुत ज़्यादा खुश होता है। और रोजर से छोटे जितने भी लोग हैं ये उनको बहुत ज़्यादा तंग करता है। और ये Piggy का वो फ्रेंड है रोजर जिसने एक रॉक होती है, रॉक का एक टुकड़ा ना Piggy के ऊपर फेंक के उसको मार दिया था। नेक्स्ट है हमारे पास Sam and Eric. Sam और एरिक जो है ना दोनों ट्विंस ब्रदर हैं और ये Ralph के बहुत ज़्यादा क्लोजेस्ट फ्रेंड्स हैं। और क्या होता है दोनों शुरू थ्रू आउट द नॉवल इकट्ठे ही रहते हैं। और नॉवल के एंड पे ऐसा होता है कि Jack जो है इनको थ्रेट करके, इनको डरा धमका करना अपने ट्राइब का मेंबर बना लेता है। नेक्स्ट है Lord of the Flies. Lord of the Flies जो है ना ये शैतान को कहते हैं। इस नॉवल के अंदर जो Lord of the Flies name है ना ये हेड ऑफ द पिग को दिया गया है कि Jack जो है वो पिग को मार देता है और उसका हेड काट के ना एक डंडे पे लगा कर जंगल में ना रख देता है, तो उसको उसको नेम दिया गया है Lord of the Flies का। और जूडो क्रिश्चियन मैथोलॉजी के, के, के अकॉर्डिंग ना बील्सबब, बील्सबब एक शैतान है, उसको Lord of the Flies कहा जाता है। और नॉवल के अंदर जो ये Lord of the Flies है ना ये सवेजरी को और इमोरलिटी ऑफ द Jack जो है ना उसको सिंबलाइज करा है, यानी कि एक तो सवेजरी, दूसरी जो इमोरल बिहेवियर है Jack के ट्राइब का, उन दोनों को सिंबलाइज करा है Lord of the Flies. और Simon है, Simon जो है वो बात करता है मरने से पहले Lord of the Flies से। तो ये तो थे कुछ मेजर करेक्टर्स, आपको इनका कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका होगा। अब हम बात करते हैं अपने Summary की तरफ आते हैं। बहुत इंटरेस्टिंग Summary है इसकी। Summary स्टार्ट करने से पहले हम लोग टाइटल की Significance देख लेते हैं कि इसकी Significance क्या है। Lord of the Flies, जैसे कि मैंने आपको बताया कि बील्सबब एक सैटन है, ठीक है, कहते हैं शैतान का चेला वो है, और उसको Lord of the Flies कहा जाता है। उसको Lord of the Flies के अलावा lord of filth and dung भी कहा जाता है, मीन्स के स्मेल फैलाने वाला और गंदगी फैलाने वाला। और थ्रू आउट द नॉवल हम देखते हैं कि जितने बच्चे हैं ना वो डर्टियर से डर्टियर होते जाते हैं नॉवल के अंदर, और उनकी जो आउटर रिफ्लेक्शन होती है उनके इनर स्टेट की वो भी डर्टियर से डर्टियर ही होती है। जैसे जैसे उनकी सवेजरी इंक्रीज होती है वैसे वैसे उनकी इविलनेस भी इंक्रीज होती रहती है। और वो जो डर्टी बच्चे होते हैं ना, गंदे गंदे बच्चे होते हैं, वो फिर बच्चे क्या करते हैं, मिलकर अपना एक लॉर्ड बना लेते हैं जिसका नाम रखते हैं Lord of the Flies, और वो पिग का हेड होता है। तो इन शॉर्ट जो टाइटल है वो इंडिकेट कर रहा है सवेजरी को और फिल्थ को, डर्ट को, डार्कनेस ऑफ द सोल को। तो टाइटल Significance आपको क्लियर हो चुका होगा। अब बात करते हैं हम लोग Summary की। ये जो नॉवल लिखा गया है इस नॉवल में बताया गया है वॉर का। जब वॉर स्टार्ट होती है तो अटैक्स हो रहे हैं, अटोमिक अटैक हो रहे हैं, और उस अटोमिक अटैक की बेस पे बच्चे हैं कुछ जिनकी एजेस छः साल से बारह साल के दरमियान में होगी, उनको उस वॉर के अटैक से बचाने के लिए एक सेफ़ प्लेस के ऊपर ना पहुंचाने का फ़ैसला किया गया। अब जब ये डिसीजन ले लिया गया और उसके बाद जब इन बच्चों को लेके जाया जा रहा था जिस प्लेन के अंदर, तो क्या होता है वो प्लेन तबाह हो जाता है।
अब वो जब प्लेन तबाह होता है ना तो एक अननेम्ड आइलैंड पे जाकर वो प्लेन गिर जाता है। अब जितने भी वर्कर होते हैं जो जहाज़ के अंदर होते हैं वो सब के सब मर जाते हैं, लेकिन फॉर्चुनेटली जो बच्चे होते हैं वो सब के सब बच्चे बच जाते हैं और वो जहाज़ से निकल कर ना आयरलैंड के डिफरेंट जो प्लेसेस होती हैं वहाँ पे फैल जाते हैं। और जिस आयरलैंड पे पहुँचते हैं वो एक अनइनहेबिटेड आयरलैंड होता है जहाँ पे बच्चे अकेले होते हैं, कोई भी अडल्ट इनके सुपरविजन में नहीं होता। और क्या होता है, इनके साथ एक पायलट होता है। पायलट जो होता है ना उसकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब होती है, वो फर्दर इनको कहीं लेके जाने के काबिल नहीं होता। तो ये जो बच्चे हैं ये उस पायलट को अपने साथ रखते हैं और उसके लुक आफ्टर करते हैं ताकि वो पायलट ठीक हो जाए और वो इनको लेके चले जाए वापस इनके घर। और फिर नॉवल के स्टार्ट में ना दो हमारे पास मेन प्रोटैगोनिस्ट आते हैं, एक है Ralph, दूसरा है Piggy. Ralph जो है ना सब बॉयज़ के अंदर ओल्डेस्ट है, हैंडसम है और कॉन्फिडेंट है। Piggy जो है ना ये एक अस्थमैटिक बॉय है जिसको अस्थमा नाम की बीमारी है और ये ग्लासेस वेयर करता है। और इसी के करेक्टर के थ्रू पता लगता है हम लोगों को कि यहाँ पे इनके ऊपर अटैक हुआ था, जब वो कहता है we was attacked. Appearance के लिहाज से इसको फैट बॉय कहा जाता है और ये बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट है। फिर Ralph और Piggy जब बिल्कुल सी के पास होते हैं, समंदर के पास होते हैं, तो Ralph को एक कॉन्च शेल मिलता है और जब वो कॉन्च शेल मिलता है ना फिर Piggy बताता है कि इसके अंदर से आवाज़ निकालो तो दूर तक जाती है। फिर Ralph जो है उसको बजाता है, जब बजाता है तो सब के सब जो बॉयज़ होते हैं वो इसके पास आ जाते हैं, क्योंकि एक कॉन्च शेल से एक ऊंची आवाज़ निकलती है ना, और वो जो ऊंची आवाज़ निकलती है तो सारे के सारे बॉयज़ कहाँ पे आ गए, Ralph के पास आके इकट्ठे हो गए हैं। अब जब ये इकट्ठे होते हैं ना तो इनके आते आते इनके अंदर एक लीडर होता है जिसका नाम है मैक। मैक जो है ना ये एक हेड बनता है अपने कोयर का, यानी कि जो लोग होते हैं ग्रुप के फॉर्म में गी, गीत गाने वाले, सॉन्ग्स गाने वाले, और उनके साथ Ralph के पास पहुंचता है। और फिर ये लोग ना मिलके फैसला करते हैं कि हम लोग अब आइलैंड पे आ चुके हैं तो हम लोग को एक लीडर चूज़ करना होगा यहाँ पे, ताकि वो हम लोग को गाइड कर सके। और फिर उसके बाद ना सब के सब ना Ralph को अपना लीडर चूज़ कर लेते हैं कि Ralph जो है इंटेलिजेंट भी है, Ralph अच्छे वे में हमें लीडरशिप दे सकेगा। लेकिन Jack चाहता है उसको लीडर अपॉइंट किया जाए। एनी how जो स्टूडेंट्स हैं, जितने भी बॉयज़ थे स्कूल बॉय, वो Ralph को अपना लीडर अपॉइंट कर लेते हैं। और इस बेस पे ना Ralph को ज़रा जेलसी भी होती है, सॉरी Jack को जेलसी होती है, और Ralph जो है ना Jack को खुश करने के लिए ना हंटिंग के ग्रुप का लीडर बना देता है। और उसमें एक लड़का होता है Simon। Simon की ड्यूटी दी जाती है कि तुमने जितना भी आइलैंड है उसको एक्सप्लोर करना है। अब एक कंक्लूजन ये निकाल लेते हैं कि ये एक डिजर्टेड आइलैंड के ऊपर है और इनको खाना चाहिए, इन्होंने खाने की तलाश में निकलना है। फिर Ralph, Jack और Simon जो है ये आइलैंड को तलाश करने के लिए जाते हैं, उसकी छानबीन के लिए जाते हैं। और इस ड्यूरेशन में ना उनको एक पिग नज़र आता है और Jack जब उस पिग को मारने लगता है तो वो डर जाता है, घबरा जाता है कि मैं इसको कैसे मारूंगा। और इसी दौरान जो है वो जानवर जो था वो पिग, वो भाग जाता है वहाँ से। और Jack एक्सक्यूज़ करता है और कहता है कि मैं नेक्स्ट टाइम जो है ना कॉन्फिडेंट रहूँगा, घबराऊँगा नहीं, और नेक्स्ट टाइम मैं बगैर घबराए ना मार दूंगा पिग पिग को। फिर सब लड़कों का ग्रुप जब वापस आता है एक्सपीडिशन से, तो Ralph जो है ना एक मीटिंग अरेंज करता है और उस मीटिंग के अंदर कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन रखता है और उन रूल्स एंड रेगुलेशन में कहता है सिर्फ वही पर्सन इस मीटिंग के अंदर बात करेगा जिसके हाथ में कॉन्च होगी। नेक्स्ट कहता है, और दूसरा रूल वो ये रखता है that they build a fire on a mountain which could signal their presence to any passing ships, कि वो माउंटेन के ऊपर फायर चलाएंगे जो कि कोई भी पासिंग शिप गुजरी होगी ना उसको हमारे यहाँ पे प्रेजेंस का सिग्नल देगी। और तीसरा जो ये देता है ऑर्डर, वो ये देता है कि हम लोग अपने रहने के लिए हट्स बनाएंगे, मीन्स झोंपड़ियाँ बनाएंगे। सब Ralph की बात मानते हैं क्योंकि सबको बिलीफ होता है स्टार्टिंग पे कोई ना कोई इनकी हेल्प के लिए ज़रूर आएगा जो इस आइलैंड से इनको बचा कर ले जाएगा। इसलिए जो है ना ये आइलैंड को कंसीडर करते हैं कि ये इनके लिए ना एक इंटरटेनमेंट की प्लेस है। स्टार्टिंग पे कंसीडर करते हैं इसको, आइलैंड को अपनी प्लेस ऑफ इंटरटेनमेंट। अब क्या होता है, अब Ralph एम्फसाइज ये करता है कि हम लोगों को ना आइलैंड के ऊपर एक लाजमी आग जलानी चाहिए ताकि जब भी कोई यहाँ से गुजरे तो उसको पता हो कि हम लोग यहाँ पे प्रेजेंट हैं, हम लोग यहाँ पे मौजूद हैं, तो जो कोई ना कोई जो लोग हमारी मदद के लिए आएंगे वो हम लोग को यहाँ से तलाश कर लेंगे इजीली। अब क्या होता है, फिर वो इकट्ठी करते हैं लकड़ियाँ, लकड़ियाँ इकट्ठी करने के बाद ना Piggy की ग्लासेस के थ्रू आग जलाते हैं और जब वो आग जलाते हैं तो वहाँ पे एक दरख्त होता है, वो दरख्त भी जल जाता है क्योंकि आग ज़्यादा लग जाती है। और उसके बाद Piggy जो है ना उसको उसका अपना टेम्पर खो बैठता है और उसको गुस्सा आता है और वो कहता है कि हम लोगों को चाहिए पहले हम लोग अपने शेल्टर्स के लिए प्लेसेस बनाएं, ठीक है, हम लोगों को ये नहीं चाहिए कि पहले हम आग लगाते चलें। और Piggy इसलिए भी परेशान होता है कि उसको ये भी नहीं पता कि अभी तक कितने बॉयज़ हम लोग टोटल हैं और उसको लगता है हम में से कोई एक खो भी चुका हुआ है ऑलरेडी। फिर इसके बाद ऐसा होता है कि जो Ralph है वो ऑर्केस्ट्रेट कर रहा होता है लोगों लड़कों को कि हम लोगों को अपनी बिल्डिंग बनानी है अपने शेल्टर के लिए। और इसी ड्यूरेशन में जो है ना Jack वो ट्राई कर रहा होता है कि जो पिग्स है उनकी हंटिंग कर सके। कुछ बॉयज़ होते हैं जो कि बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं, वो कोई भी हेल्प नहीं कर पाते इसके अंदर, लेकिन कुछ बॉयज़ जो कि Jack के कोयर के अंदर हैं वो दोनों उनके उनकी ड्यूटी क्या थी, उनकी ड्यूटी थी कि उन्होंने फूड लेके आना हंटिंग करके, लेकिन वो हंटिंग करने की बजाय स्विमिंग में बाथिंग पूल के अंदर टाइम स्पेंड कर रहे होते हैं अपना। और Jack कहता है Ralph को that he feels as if he is being hunted himself when he hunts for pigs. फिर Jack की और Ralph की लड़ाई शुरू हो जाती है और इस फाइट के बाद एक पर्दा होता है Simon. Simon जो होता है ना वो सिर्फ और सिर्फ वो बंदा हो जाए तो थ्रू आउट ना हेल्प कर रहा होता है Ralph की। वो ना वहाँ से जगह छोड़कर बाथ के लिए चला जाता है। जब वो बाथ के लिए जाता है फिर Ralph और Jack जो है ना वो उसको ढूंढने के लिए जाते हैं बाथिंग पूल पर। जब वो बाथिंग पूल पे जाते हैं ना फिर जो Simon होता है ना वो क्या कर रहा होता है, वो जंगल में अकेला वॉक कर रहा होता है और उसको एक ओपन स्पेस मिलती है जहाँ पे aromatic bushes होती हैं और फ्लावर्स होते हैं। अब इसके बाद थोड़ा सा टाइम गुजरता है और जो लड़के हैं वो सेट डेली पैटर्न के अंदर आइलैंड पे सेट होना शुरू हो जाते हैं।
जो यंगेस्ट बॉयज़ होते हैं ना उनको littluns के नाम से बुलाया जाता है। ये ज़्यादातर टाइम जो है ना अपना वो फ्रूट की सर्चिंग में गुजारते हैं कि उनको कुछ खाने के लिए फ्रूट मिल जाए। और जब लड़के खेलते हैं आपस में, they still obey some sense of decency towards one another, still decent behaviour show करते हैं एक दूसरे की तरफ, हालांकि अभी यहाँ पे इनके पास पेरेंटल अथॉरिटी नहीं है। जैक जो है अपनी हंटिंग कंटिन्यू रखता है, जबकि Piggy जो कि इन सब बॉयज़ के अंदर ना आउटसाइडर कंसीडर किया जाता है, वो एक सन डायल बनाने की कोशिश करता है। इसी दौरान में एक जो Ship है ना वो आइलैंड के बिल्कुल पास से गुजर जाती है, लेकिन रुकती नहीं है। अब क्यों नहीं रुकती? परहैप्स ऐसा होता है कि Fire जो है वो ना जली हो। इस बेस पे Piggy जो है ना गुस्से में आके ब्लेम करता है Jack को कि तुमने जो है ना Fire उसको सही से चलने नहीं दिया, तुमने Fire बुझने दी और तुम और तुम्हारे जो दोस्त थे वो हंटिंग में लगे रहे। Jack कहता है कि my duty hunting करना थी, और इस बेस पे आके Jack पंच करता है Piggy को और उसकी जो ग्लासेस का एक लेंस होता है वो टूट जाता है। और इस फाइट के बाद Jack जो है अपने जो दोस्त होते हैं हंटर्स इकट्ठे होकर चैंटिंग करना शुरू करते हैं। चैंटिंग करते हैं वो kill the pig, cut her throat, bash her in. उनको एक पिग मिल जाता है, वो उस पिग को मारते हैं और मारने के बाद जो है वो एक Dance पार्टी परफॉर्म करते हैं। और उस Dance पार्टी के अंदर Maurice नाम का एक बंदा होता है, वो पिग बनने की ना प्रिटेंड कर रहा होता है कि वो एक पिग है, ठीक है, उसकी तरह एक्ट कर रहा होता है, और दूसरे जो होते हैं ना वो उसके ऊपर अटैक कर रहे होते हैं। इसके बाद जो Ralph होता है वो देखता है कि Jack का और हंटर्स का बिहेवियर बड़ा अजीब सा है, और उसके बाद ना ये Piggy की मेच्योरिटी को बड़ा अप्रिशिएट करना शुरू कर देता है। Ralph फिर बुलाता है पूरी पार्टी को, पूरी असेंबली एक क्रिएट करता है, उसमें क्रिटिसाइज़ करता है बॉयज़ को कि तुम लोगों ने असिस्ट नहीं किया, तुमने Fire जो है उसको चलने नहीं दिया, ना तुम लोगों ने ना बिल्डिंग जो है उसको बनाने के लिए हमारे हेल्प आउट किया है, ना तुमने शेल्टर शेल्टर्स प्रोवाइड करने के लिए तुम लोगों ने हेल्प आउट की है। और ये इंसिस्ट करता है कि इस आइलैंड के ऊपर जो Fire है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि अगर Fire होगी तभी उनको कोई ना कोई रेस्क्यू करने के लिए आएगा। और ये कहता है कि जो माउंट टॉप है ना, mountain top, mountain top best रहेगी Fire के लिए, क्योंकि अगर Fire चलाएंगे वहाँ पे तो फिर कोई ना कोई Ship से गुजर रहा होगा तो हम लोगों को देख लेगा, हम लोगों को यहाँ से रेस्क्यू कर लेगा। फिर Ralph से पूछते हैं बच्चे कि क्या हम लोगों को कोई बचाने के लिए आएगा? Ralph ना खुद डर रहा होता है, लेकिन फिर भी वो कहता है कि हाँ ज़रूर कोई ना कोई आएगा, हम लोगों को कभी भी होप नहीं छोड़नी चाहिए। इवन कि जब नॉवल स्टार्ट होता है ना, इस नॉवल के स्टार्ट पे Piggy भी कहता है कि हम लोग को यहाँ पे पॉजिटिव पीपल चाहिए, we need positive person, we do not want any negative person. और ये बात कहता है Jack को। और Jack littluns का मजाक भी उड़ाता है, कहता है कि तुम लोग तो खौफ खाते हो, तुम लोग जो हम लोगों को हंटिंग में भी हेल्प नहीं कर रहे, सिर्फ सिर्फ शेल्टर प्रोवाइड शेल्टर बनाने में भी कोई हेल्प नहीं कर रहे, तुम लोग तो वैसे ही यहाँ पे बैठे हुए हो। उनको तंग करता है ये बच्चों को भी ना यहाँ। और जो स्कूल बॉयज़ होते हैं वो समझते हैं यहाँ पे कोई ना कोई Beast है, और जो Ralph है वो कहता है यहाँ पे कोई भी Beast नहीं है। फिर उसके बाद Phil कहता है, ये भी एक लिटन है, लिटलटन है, littluns है, ठीक है, वो कहता है Phil कि मैंने एक Nightmare देखा, जब मैं उठा तो मैंने देखा दरख्तों में कोई हरकत हो रही थी। Simon कहता है कि हो सकता है जो Phil है उसने मुझे देखा हो, क्योंकि मैं जो रात को जंगलों में वॉक कर रहा था। Jack और Ralph की फिर से लड़ाई होती है और Piggy कहता है कि अगर जो Jack है वो चीफ बन जाता है then the boy will never be rescued, क्योंकि Jack कहता है मैंने चीफ बनना है। अब अब जैसा कि ये वॉर का टाइम चल रहा था तो एक दिन क्या होता है, एक ना जो जंगी जहाज़ होता है ना, अब एरियल बैटल हो रही होती है, हवाई जंग हो रही होती है। उसमें क्या होता है, एक जंगी जहाज़ होता है वो तबाह होकर गिर जाता है और उसमें ना जो पैरा पायलट होता है ना, पायलट का पैराशूट नहीं खुल खुल पाता। पायलट का पैराशूट ना खुलने की बेस पे पायलट नीचे गिर जाता है और वो उसकी डेथ हो जाती है। और फिर Sam और Eric होते हैं, दोनों ट्विंस ब्रदर। ये ना रात का अंधेरा होता है, वो पायलट की जो डेड बॉडी होती है ना, वो समझ जाता है कि वो एक डेड बॉडी ना एक Beast है। फिर ये भाग कर जाते हैं और Ralph को उठाते हैं और उसमें Jack भी होता है। Jack कहता है कि हम लोग को शिकार के लिए जाना चाहिए। Piggy इंसिस्ट करता है कि नहीं, उनको इकट्ठे रहना चाहिए, उनको शिकार के लिए नहीं जाना चाहिए, कि अगर अब वो इकट्ठे रहेंगे ना तो जो Beast है इनके करीब भी नहीं आएगा। अब उसके बाद क्या है, Ralph कोंच बजाता है लेकिन Jack उसकी बात नहीं सुनता और कहता है कोंच इज़ now irrelevant. ठीक है, अब वो कोंच को प्रेफरेंस नहीं दे रहा, रूल्स एंड रेगुलेशंस को नहीं मान रहा और वो Ralph को ओबे नहीं कर रहा। बहरहाल Ralph डिसाइड करता है कि वो हंटर्स को ज्वाइन करेगा ताकि वो Beast को ढूंढे। फिर उसके बाद जो है ना, Jack वापस जाने के लिए माउंटेन पे जाकर फायर चलाने की बजाय विश करता है, एक्सप्रेस करता है अपनी विश को कि वो चाहता है कि ना he want to build a fort near the sea. वो चाहता है कि ना सी के बिल्कुल नज़दीक अपना एक फोर्ट बनाए, अपना एक महल बनाए। तो अगर हम यहाँ पे क्रिटिकली देखें तो कितना चेंज आ गया ना। पहले they were they they were wishing to go back, but now अब क्या हो रहा है, Jack does not want to go back. वो यहाँ पे अपना फोर्ट बनाना चाहता है, अपने यहाँ पे महल बनाना चाहता है। अब इसके बाद हंटर जो है वो जब Beast की तलाश में निकलते हैं, उनको एक बोर मिलता है जो अटैक कर देता है Jack के ऊपर, but Jack stabs it and it run away. जब Jack उसको मारता है तो वो भाग जाता है। फिर हंटर्स जो हैं दोबारा से शुरू कर देते हैं अपनी चैंटिंग करना, kill the pig, kick the pig. फिर उसके बाद जब ये वापस आते हैं ना, Ralph वापस आके बताता है Piggy को कि उन्होंने उसने ना एक Beast देखा। Piggy कहता है कि मैं अभी इस बात का यकीन नहीं कर सकता। इसके बाद Jack जो है ना वो Ralph को तंग करना शुरू कर देता है, उसको कवर्ड करना शुरू कर देता है और जितने भी बॉयज़ होते हैं ना उनके ऊपर अपना कंट्रोल करना शुरू कर देता है। और फिर जितने बॉयज़ होते हैं उनको बुलाता है और कहता है कि तुम लोग ना Ralph को चीफ के तौर पर रिमूव कर दो और मैं चाहता हूँ कि मैं वहाँ पे उस पोजीशन को संभाल लूँ। लेकिन जो लड़के हैं वो स्टिल Ralph को ही सपोर्ट करते हैं। Jack को गुस्सा आता है, वो रोने लग पड़ता है। फिर उसके बाद जो है ना Jack वो गुस्से में आके अपना एक सेपरेट ग्रुप बना लेता है और क्लेम करता है he will be the chief of the hunters and they will go to the castle rock where they plan to build a fort and have a feast. ठीक है, अब इसके बाद Simon जो है, Simon जो है वो Beast की मिस्ट्री को ढूंढने के निकल जाता है कि Beast एक्चुअली में है कहाँ पे, क्या है, ये सब कुछ देखने के निकल जाता है।
और इसी दौरान जो है ना हंटर्स एक पिग को मारते हैं और पिग को मारने के बाद Jack जो है ना पिग का ब्लड Maurice के फेस पे लगाता है। और उसके बाद जब ये पिग को मार देते हैं ना, पिग को मारने के बाद उसका हेड काट के ना, सर काट के एक स्टिक के ऊपर लगा कर ये ना जंगल में छोड़ देते हैं, कहते हैं कि Beast के लिए ना एक फीस्ट होगी। फिर Jack दूसरे जो हंटर्स होते हैं उनको अपने साथ वापस लेके लिए आता है और वापस लेके आता है और वो बाकी लोगों के ट्राइब को इनवाइट करता है कि तुम लोग आ जाओ, हम लोग आज फीस्ट करने वाले हैं, हम फीस्ट इंजॉय करने वाले हैं पिग की। Ralph और जो Piggy हैं वो ज्वाइन कर लेते हैं, उन दोनों के अलावा बाकी सब ज्वाइन कर लेते हैं Jack को। और इसी दौरान Simon को ना वो पिग का हेड मिलता है जो कि इन्होंने हंटर्स, हंटर्स ने छोड़ा होता है वहाँ पर। और Simon को पता लगता है ये जो हेड है ना, पहले Simon जब इस हेड को देखता है, Simon इस हेड का नेम रखता है Lord of the Flies, क्योंकि बहुत ज़्यादा जो मक्खियाँ होती हैं ना इस हेड के इर्द गिर्द घूम रही होती हैं। और Simon सोचता है कि जो ये हेड है ना Lord of the Flies, ये इससे बात कर रहा है, ठीक है, telling him, telling him how foolish he is and that the other boys think he is insane. और इस पिग के हेड से बात करने के बाद, यानी कि Lord of the Flies से बात करने के बाद, Simon जो अपनी कॉन्शियसनेस को खो बैठता है। जब वो अपनी रीगेन करता है कॉन्शियसनेस को, वो जाता है माउंटेन की टॉप की तरफ और उसको पता लगता है वहाँ पे डेड पायलट पड़ा हुआ है। वो पायलट है जिसको लोग Beast समझ रहे थे। और ये भाग के माउंटेन से नीचे उतरता है और जाता है अपने बॉयज़ की तरफ उनको बताने के लिए कि उसको क्या मिला है, ठीक है। एक्चुअली में लोग गलत समझ रहे थे, ये तो एक पायलट था, ये Beast नहीं था। जब ये बताने के लिए भाग रहा होता है तो जब ये लोगों के पास पहुंचता है तो वो बॉयज़ समझते हैं कि एक्चुअली में ये Beast है और Beast समझ के वो Simon को मारना शुरू कर देते हैं। और वो इतना मारते इतना मारते कि Simon की वहाँ पे डेथ हो जाती है। क्योंकि जिस टाइम पे Simon भाग के आ रहा होता है वो टाइम नाइट का होता है, Simon का फेस उनको शो नहीं होता। और तब सब के सब बॉयज़ जो है ना वो Piggy को, जो, जो इन्होंने पिग मारा था उस पिग को मार के खा रहे होते हैं और Dance कर रहे होते हैं, ये उस टाइम होता है। बहरहाल Simon की डेथ हो जाती है। फिर उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता जो है ना Ralph के जितने भी दोस्त होते हैं वो Ralph को छोड़ने लग पड़ते हैं, जबकि सिर्फ दो ट्विंस Sam और Eric और Piggy, ये तीनों जो है ना ये Ralph के साथ होते हैं। बाकी सब कुछ, सब के सब लड़के छोड़कर जो Jack होता है वो जो अनसिविलाइज्ड पर्सन बन चुका होता है उसको ज्वाइन कर लेते हैं। और फिर वो Fire को जलाने के लिए आते हैं और अटैक करते हैं Piggy के ऊपर, और Piggy का, Piggy की जो ग्लासेस होती हैं उसको वो चुरा लेते हैं, Jack चुरा लेता है। जब Piggy अपना जो चश्मा है, जो उसकी ग्लासेस है, वापस मारने, मांगने जाता है ना, फिर जो Roger है, Roger इसके ऊपर एक चट्टान फेंक देता है, एक पहाड़ का हिस्सा इसके ऊपर फेंक देता है, जिससे Piggy की ना डेथ हो जाती है। और फिर वो Sam और Eric जो है ना उन दोनों को ज़बरदस्ती अपने जो ट्राइब है उसका हिस्सा बना लेते हैं। Ralph को भी वो मारने लगता है। Ralph अपनी जान बचाने के लिए भागता है वहाँ से। और वो जब भागता है वहाँ से, वो जाकर खुद को छुपा लेता है। सबके सब बॉयज़ जो है वो सेवेजेस बन चुके हुए हैं और वो Ralph को ढूंढने के लिए जंगल में आग लगा देते हैं। जब वो वहाँ पे जंगल में आग लगा देते हैं तो वो आग देखकर जो Ship होती है पानी से गुजर रही थी, समंदर से गुजर रही थी, वो Ship देखती कि जंगल में आग लगी हुई है तो वो जंगल की तरफ आ जाती है।
और उस जहाज़ में, उस शिप में से ना एक ऑफिसर है वो निकल के साहिल पे आता है, यानी कि कोस्ट पे आ जाता है। और जब वो कोस्ट ऑफ द सी के ऊपर आके खड़ा होता है तो उस ड्यूरेशन पे जो बाकी ग्रुप मेंबर होते हैं, यानी कि जो जैक के फॉलोअर होते हैं, वो Ralph को मारने के लिए आ रहे होते हैं। और Ralph भागता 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 इस ऑफिसर के पास आके गिर जाता है और वो ऑफिसर जो पूछता है बेटा तुम क्या कर रहे हो, वो बेटा तो नहीं कहता उसको, लेकिन पूछता है सब कुछ हो क्या रहा है, यहाँ पे क्या हो रहा है। तो तब वाफ जो, Ralph जो है वो ऊंची ऊंची रोना शुरू कर देता है और वो ऑफिसर जो है वो Ralph की लाइफ को बचा लेता है। इस तरह थ्रू आउट द नॉवल हमने देखा कि Ralph जो है आग जलाने पे जोर दे रहा था कि आग जलाओ, वो इनके रेस्क्यू का कॉज बनेगी। तो वही आग जो है Ralph की रेस्क्यू का कॉज तो बनती है, लेकिन इस टाइम पर वो जो आग जलाई गई जंगल के अंदर वो एक्चुअली में Ralph को मारने के लिए जलाई गई थी। और Ralph जो है वो नेवल ऑफिसर को देखकर ऊंची ऊंची से रोने लग पड़ता है। और एक्चुअली में वो क्यों रो रहा होता है? वो रो रहा होता है क्योंकि उसकी दोस्त Piggy की डेथ हो चुकी होती है। वो रो रहा होता है कि एक्चुअली में इंसान की जो इंस्टिंक्ट है वो कैसी है, इंसान कितना इवल है अंदर से, जब वो सोसाइटी से दूर हुआ, सोसाइटी के प्रेशर से दूर हुआ, तो वो कितना इवल बन के रह चुका है। वो रो रहा होता है इंसान के हार्ट की डार्कनेस देखकर। और यहाँ पे फिर जो है नॉवल की एंडिंग हो जाती है। और इस नॉवल के जो राइटर ने मैसेज कन्वे किया है ना, वो ये कन्वे किया कि इंसान इतना सेल्फिश है, इतना ग्रीडी है कि वो अपनी लस्ट को पूरा करने के लिए ना अपने जो भाई होता है ना उसको भी मार देता है। और इंसान का जो इनर होता है ना वो इवल होता है, और जिसने अपना सिविलाइज्ड आउटर दिखाया होता है ना वो एक्चुअली में एक लियन है। इंसान की सोल डार्क है, ठीक है। तो जो थीम हमने देखा है वो सिविलाइजेशन, सिविलाइज वर्सेस सवेजरी का, इंडिविजुअलिज्म का, कम्युनिटी का, नेचर ऑफ एवल का, मैन वर्सेस नेचर का, डीह्यूमनाइजेशन ऑफ रिलेशनशिप का, लॉस ऑफ इनोसेंस का, नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ वॉर, ये हमने इसके थीम देखे थे। और इंपॉर्टेंट सिंबल जो इसके अंदर आयरलैंड है, आयरलैंड ह्यूमन कंडीशन को सिंबलाइज कर रहा है। इसके अलावा हमारे पास जो Piggy है वो इंटेलेक्चुअल को सिंबलाइज कर रहा है, Simon सेंट को सिंबलाइज कर रहा है, Ralph रेस्टलेस को सिंबलाइज कर रहा है, Jack जो है वो ऑटोक्रेसी और डिस्ट्रक्शन को सिंबलाइज कर रहा है, Lord of the Flies जो है ये डार्कनेस ऑफ ह्यूमन हार्ट को सिंबलाइज कर रही है, Fire जो है वो स्टैंड्स फॉर लाइट, डार्कनेस और फॉरेस्ट जो है वो टेरर को सिंबलाइज कर रहा है, हंट जो है बेस्टियलिटी ऑफ मैन को सिंबलाइज कर रही है, और टाइटल इटसेल्फ जो है एक ग्रेट सिंबल है जो कि evil part of human nature को सिंबलाइज कर रहा है। इस नॉवल के जो Important Questions है वो character of Simon, character of Ralph, character of Jack, human nature, major themes, symbolism और टाइटल जस्टिफिकेशन और एज अ फेबल, ये इसके Important Questions है। आई होप कि आपको नॉवल अच्छे से समझ आ चुकी होगी। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट ज़रूर करिएगा, कैसी लगी वीडियो आपको बताइएगा कमेंट के अंदर। इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और चैनल को मस्त सब्सक्राइब करिएगा। दुआओं में खास याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। Thank you so much for watching this video.